Hello friends, welcome to my channel GK cafe. इस वीडियो में डिस्कस करेंगे olympic खेलों में भारत का इतिहास कैसा रहा है, कितने प्लेयरों ने कैसे कैसे मेडल लेकर आए हैं। ट्रस्ट मी, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि हर एग्जामिनेशन में यहाँ से क्वेश्चन लगातार पूछे जाते हैं अगर आप देखेंगे तो। तो हम सभी देखेंगे स्टार्टिंग से और अभी तक का टोक्यो olympic तक भारत के कौन-कौन से प्लेयर ने कौन-कौन से मेडल लेकर आए हैं, क्योंकि इनडायरेक्टली या डायरेक्टली क्वेश्चन कई एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं, तो डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला हम देखते हैं भारत के इंडिविजुअल कैटेगरी की ही बात करेंगे इसमें। तो सबसे पहले कौन आ जाते हैं, नॉर्मन प्रिजार्ड, जो एक एंग्लो इंडियन थे। इन्होंने 1900 के paris olympic में भारत के लिए दो सिल्वर मेडल को जीता था, बट यह भारत उस समय ब्रिटिश के अधीन था, तो इसलिए इसको भारत का एक मेडल कई जगह काउंट नहीं किया जाता है। बट अगर हम कहें भारत का पहला मेडल कौन सा था, तो आज़ाद भारत का पहला मेडल था हमारा के डी जाधव के द्वारा लाया गया था, जिनको पॉकेट डायनामो के नाम से भी जाना जाता है। उन्नीस सौ बावन के हेलसिंकी olympic में इन्होंने रेसलिंग में भारत को ब्रॉन्ज मेडल दिलाया था, जो भारत का पहला मेडल माना जाता है। देखिए उन्नीस सौ बावन के हेलसिंकी olympic में, जैसे मैंने आपको बताया है कि इनको पॉकेट डायनामो के नाम से भी जाना जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनकी कद काठी बहुत छोटी थी और कोई भी एक तरीके से इनको स्पॉन्सर नहीं करना चाहता था इनको उस olympic में भेजने के लिए, क्योंकि कुश्ती एक ऐसा खेल है जिसमें थोड़ा कदकाठी होना भी ज़रूरी है। बट इनके मन में था कि मुझे तो ये मेडल लेना ही है, तो इन्होंने पूरी तरीके से कोशिश करी इसके ऊपर। जब इनको स्पॉन्सरशिप या फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं हुए ये, तो इन्होंने कई अपने गांव में कई लोगों से चंदा इकट्ठा करवाया, उसमें भी इनका पूरी तरीके से अमाउंट नहीं पड़ पाया इनको। फिर उन्होंने कर्जा लेकर एक तरीके से कई लोगों से फिर ये प्रतिस्पर्धा में इस कंपटीशन में शामिल हुए और भारत को पहला मेडल जिताया। तो याद रखिएगा, इनको पॉकेट डायनामो के नाम से भी जाना जाता है, किनको? आपके के डी जाधव को। हेलसिंकी olympic दो हज़ार उन्नीस सौ बावन में इन्होंने भारत के लिए पहला मेडल लेकर आए। बट इसके लगभग चवालीस साल बाद तक भारत के लिए कोई भी इंडिविजुअल मेडल नहीं ला पाए। देखिए इसके बाद आता है लगभग उन्नीस सौ छियानवे का टाइम, जिसको कहा जाता है अटलांटा olympic. इसमें भारत का पहला मेडल हुआ ब्रॉन्ज मेडल, जो उन्नीस सौ छियानवे में लॉन टेनिस में कौन लेकर आए? लिएंडर पेस। कौन सी जगह के थे, कौन से स्टेट के थे, ये भी आपको पता होना चाहिए। कौन से स्टेट के थे? वेस्ट बंगाल के थे। और के डी जाधव के बारे में आपको बता दूं, ये महाराष्ट्र के थे, के डी जाधव। और लिएंडर पेस पहले भारतीय बन गए जिन्होंने लॉन टेनिस में ब्रॉन्ज मेडल भारत के लिए लेकर आए। अटलांटा olympic के बाद लगभग भारत का फिर एक जीत का सिलसिला बनता रहा। हर किसी भी olympic में भारत ने एक ना एक मेडल जरूर लेकर आए। सिडनी olympic आ जाता है इसके बाद दो हज़ार का, जिसमें वेट लिफ्टिंग में ब्रॉन्ज मेडल लेकर आई कर्णम मल्लेश्वरी, जो आंध्र प्रदेश की थी, और ये भारत की पहली महिला थी जिन्होंने मेडल हासिल किया था और इनका ब्रॉन्ज मेडल था। ये भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि कई एग्जामिनेशन में पूछा गया है।
इसके बाद हम आते हैं सन 2004 में एथेंस olympic में, जब इन्होंने शूटिंग में पहला सिल्वर मेडल मिला था भारत को, किनके द्वारा? राज्यवर्धन सिंह राठौड़। बहुत बड़ा नाम है ये, जैसलमेर के हैं, राजस्थान के। इन्होंने भारत के लिए पहला सिल्वर मेडल लेकर आए थे। 2008 बीजिंग olympic, ये बहुत अच्छा olympic माना जाता है भारत के इतिहास में। इसमें भारत के तीन मेडल आए थे और भारत का आज तक का एकमात्र जो गोल्ड मेडल था, जो अभिनव बिंद्रा के द्वारा शूटिंग में लाया गया था, वो यही olympic था, बीजिंग olympic 2008 में। किन्होंने लाया था? अभिनव बिंद्रा ने। और कौन से स्टेट के थे? उत्तराखंड के। इसमें तीन मेडल थे भारत के बीजिंग olympic में। पहला था शूटिंग में गोल्ड, किनको मिला था? अभिनव बिंद्रा को। बॉक्सिंग में मिला था ब्रॉन्ज मेडल विजेंद्र सिंह को, हरियाणा के थे ये। और हरियाणा के एक और थे रेसलर कौन? सुशील कुमार, जिन्होंने इसमें ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया था। कौन से आपके? बीजिंग olympic में। इसके बाद आ जाता है आपका लंदन olympic 2012, और ये भारत के अभी तक के जितने भी olympic हुए उसमें सबसे अच्छा olympic माना जाता है। इसमें टोटल छः मेडल आए थे भारत के। कौन कौन से थे? पहले हम देख लेते कौन थे। हमारे गगन नारंग जो तमिलनाडु के थे, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया, कांस्य पदक इन्होंने हासिल किया। इसके बाद आ जाते हैं विजय कुमार हिमाचल प्रदेश के, इन्होंने सिल्वर मेडल को हासिल किया। और इस सेकंड भारतीय थे जिन्होंने राज्यवर्धन सिंह राठौड़ के बाद शूटिंग में सिल्वर मेडल को हासिल किया। साइना नेहवाल ये तीसरी थी, ये पहली महिला थी जिन्होंने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया बैडमिंटन में। तो साइना नेहवाल कौन सी स्टेट की थी? ये हरियाणा की है। मैरी कॉम, मणिपुर की मैरी कॉम जो थी, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया बॉक्सिंग में, और बॉक्सिंग में भारत का पहली महिला थी जिन्होंने एक तरीके से मेडल को हासिल किया। योगेश्वर दत्त, इन्होंने 65 केजी में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया रेसलिंग में, कुश्ती में। और दूसरे रेसलर कौन थे? सुशील कुमार, जिन्होंने 66 केजी में सिल्वर मेडल हासिल किया कुश्ती में। और ये ऐसे व्यक्ति बन गए थे जिन्होंने एकमात्र ऐसे व्यक्ति olympic में भारत के जिन्होंने लगातार दो मेडल हासिल किए अपने, पहले में ब्रॉन्ज मेडल और दूसरे में कौन सा? सिल्वर मेडल। अब इसके बाद कौन सा आ जाते हैं? मैंने आपको टोटल सिक्स प्लेयर बता दिए, दोनों हरियाणा के थे, योगेश्वर दत्त भी, सुशील कुमार भी। इसके बाद आ जाता है रियो olympic 2016, और ये निराशाजनक olympic माना जाता है भारत का, क्योंकि बीजिंग olympic में आप देखेंगे टोटल तीन मेडल आए, फिर छः आए, और इसमें लगातार आप बोलेंगे तो दो मेडल आए थे, और वो भी दो महिलाएँ लेकर आई थी। पीवी सिंधु, हालांकि अलग बात है कि पहली महिला बन गई थी पीवी सिंधु जिन्होंने बैडमिंटन में सिल्वर मेडल को हासिल किया। और कुश्ती में किन्होंने जीता था? साक्षी मलिक जो हरियाणा की थी। अच्छा, पीवी सिंधु का स्टेट भी याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश के हैं ये, इन्होंने सिल्वर मेडल को हासिल किया। तो रियो olympic में 2016 जो हुआ था, इसमें भारत के मात्र दो मेडल रहे थे जो दोनों महिलाओं के द्वारा जीता गया। अब चल रहा है टोक्यो olympic, तो इसमें आपको पता होगा मीराबाई चानू जो पहली महिला बन गई है जिन्होंने सिल्वर मेडल हासिल किया है वेट लिफ्टिंग में। और मैंने आपको ब्रॉन्ज मेडल बताया था कि इन्होंने कर्णम मल्लेश्वरी के बाद ये बन गई थी, उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल लिया था और इन्होंने सिल्वर मेडल को हासिल किया। इसके बाद सेकंड कौन से आ जाती है? पीवी सिंधु। ये पहली महिला बन गई जिन्होंने लगातार दो olympic में मेडल को हासिल किया। पहला था सिल्वर मेडल रियो olympic में, और इस वाले में ब्रॉन्ज मेडल को हासिल किया कि इन्होंने पीवी सिंधु ने।
और तीसरा मेडल हमारा ब्रॉन्ज मेडल कौन सा हो गया? लवलीना का, जो असम स्टेट के हैं। तो आपको सभी के स्टेट भी पता होने चाहिए और उम्मीद करते हैं कि टोक्यो ओलंपिक में अभी बहुत से मेडल आने बाकी हैं और ये सबसे अच्छा ओलंपिक रहेगा। उम्मीद हम ऐसे ही करते हैं कि भारत को इंडिविजुअल कैटेगरी में इस बार छः से ज़्यादा मेडल मिले और एक ना एक गोल्ड मेडल मिले तो सबसे अच्छी बात होगी। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। मैंने इतनी ही कोशिश करे कि यहाँ से लगातार क्वेश्चन पूछे जाते थे और कई लोग इसमें दे ध्यान नहीं देते क्योंकि एसएससी जैसे एग्जामिनेशन में कई बार पूछा गया कि हमारे पहले रेसलर कौन थे जिन्होंने मेडल लिया था ओलंपिक में। तो ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं, स्टेट पूछे जाते हैं फेमस प्लेयर के, तो आपको एटलीस्ट पता होने चाहिए। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, थैंक यू.